Hello friends, welcome to our channel Learning Notebook. आज इस वीडियो में हम Class 5 maths का एक बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर करने वाले हैं जो है LCM and HCF। तो मैं आपको समझाऊंगी कि LCM किसे कहते हैं, HCF किसे कहते हैं और कैसे हम फाइंड कर सकते हैं LCM and HCF with the help of prime factorization method as well as short division method. Yes, मैं आपको दोनों मेथड आपको इस वीडियो में आज समझाने वाली हूँ फ्रेंड्स, तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिए। और अगर आपको Class 5 का कोई और सब्जेक्ट पढ़ना हो, चाहे वो सोशल साइंस हो, साइंस हो, इंग्लिश ग्रामर हो, हिंदी हो, कंप्यूटर्स हो या मैथ्स का कोई और चैप्टर पढ़ना हो, तो हमने अपने चैनल LearningNotebook पर Class 5 का सारा सिलेबस कवर करा हुआ है, आप उन वीडियोस को भी देख सकते हैं। तो आइए शुरुआत करते हैं HCF से, यानी highest common factor. So first let's understand what is HCF. देखिए HCF के फुल फॉर्म होती है हाईएस्ट कॉमन फैक्टर और definition, the HCF of two or more numbers is the greatest common factor of the given numbers. तो दो या दो से ज्यादा नंबर्स का HCF वो होता है जो उन नंबर का, उन नंबर्स का ग्रेटेस्ट कॉमन फैक्टर हो। आइए एग्जाम्पल के थ्रू आपको समझाती हूँ। HCF of 4 and 6। अब हम देखते हैं कि 4 और 6 का HCF क्या होगा। देखिए सबसे पहले तो हम, अ, बताएंगे कि 4 के फैक्टर्स कौन-कौन से हैं। 4 के फैक्टर्स हैं 1, 2 और 4। इसी तरह से 6 के फैक्टर्स क्या-क्या हैं, 1, 2, 3, 6। ठीक है, ये 4 के और 6 के फैक्टर्स हैं। अब इन दोनों के फैक्टर्स में कुछ कॉमन फैक्टर्स भी हैं। कौन से हैं? 1 और 2। ठीक है, कॉमन फैक्टर्स हैं 4 और 6 के, 1 और 2। अब 1 और 2 में से ग्रेटेस्ट यानी हाईएस्ट कॉमन फैक्टर कौन सा है फ्रेंड्स? यस, 2। तो जो 2 है वो HCF है 4 और 6 का। तो आपने देखा कि जो ये दो नंबर्स थे 4 और 6, हमने पहले उनके फैक्टर्स देखे और फिर उन फैक्टर्स में कौन से कॉमन फैक्टर हैं वो देखे और फिर कॉमन फैक्टर में से कौन सा हाईएस्ट कॉमन फैक्टर है वो होता है HCF। Let's do one more question. Find HCF of 8, 12 and 24. तो अब हमें इन तीनों नंबर्स का HCF फाइंड करना है। तो सबसे पहला स्टेप क्या होगा, हम इन तीनों नंबर्स के फैक्टर्स फाइंड करें। फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैं आपको फैक्टर्स फाइंड करना नहीं सिखा रही, मैं एज्यूम कर रही हूं कि आपको फैक्टर्स फाइंड करना आता है।
अगर आपको फैक्टर्स फाइंड करने में कोई कंफ्यूजन है तो आप मेरी separate video multiples and factors देख लीजिए, आपकी सारी कंफ्यूजन दूर हो जाएगी। इस इस वीडियो में हम फोकस करेंगे how to find HCF। ठीक है, तो देखिए हम पहले इन तीनों के फैक्टर्स लिखेंगे। So factors of 8 are 1, 2, 4 and 8. Factors of 12, 1, 2, 3, 4, 6 and 12. Similarly, we will write factors of 24, 1, 2, 3, 4, 6, 8, 12 and 24. तो ये पहला स्टेप हमने कर लिया है। अब सेकंड स्टेप है इन तीनों में से जो कॉमन फैक्टर्स हैं उनको आइडेंटिफाई करना। तो ध्यान से देखिए, ऐसे फैक्टर्स जो तीनों में कॉमन हो, 1 कॉमन है और 2 कॉमन है। अब देखिए क्या 3 कॉमन है तीनों में? नहीं, 3 तीनों में नहीं आ रहा, सिर्फ 2 में आ रहा है, तो हम उसको नहीं कंसीडर करेंगे। अब नेक्स्ट देखिए है 4, तीनों में आ रहा है, तो यानी ये भी कॉमन फैक्टर है। इसके अलावा फ्रेंड्स 6 भी देखिए और 8 भी 12 भी सिर्फ 2 में आ रहे हैं, 2 के कॉमन फैक्टर है, 3 के नहीं है, तो हम उन्हें नहीं देखेंगे। So common factors are 1, 2 and 4। अब सेकंड स्टेप भी कंप्लीट हो गया। अब थर्ड स्टेप बहुत आसान है, बस इन तीनों कॉमन फैक्टर्स में से हमें हाईएस्ट कॉमन फैक्टर लिखना है, वो है 4। सो 4 is HCF of 8, 12 and 24। ठीक है फ्रेंड्स, फ्रेंड्स अब हम सीखेंगे how to find HCF by prime factorization method. तो आइए सबसे पहले हम प्राइम फैक्टराइजेशन को समझते हैं कि what do we understand by prime factorization. When we write the number as a product of its prime factors, it is called prime factorization. तो फ्रेंड्स, जब हम किसी नंबर को उसके प्राइम फैक्टर्स के प्रोडक्ट की फॉर्म में लिखते हैं तो उसे कहा जाता है प्राइम फैक्टराइजेशन। आइए एक एग्जाम्पल के थ्रू आपको इसे समझाती हूँ। जैसे कि हमें 12 की प्राइम फैक्टराइजेशन करनी है, तो हमें पता है कि जो 12 के फैक्टर्स होते हैं वो हैं 1, 2, 3, 4, 6 एंड 12। अब इन फैक्टर्स में से प्राइम फैक्टर्स कौन से हैं? प्राइम फैक्टर्स हैं 2 एंड 3। ठीक है, तो अब अगर मैं 12 को सिर्फ 2 और 3 के प्रोडक्ट की फॉर्म में लिखूं तो वो कहलाएगी 12 की प्राइम फैक्टराइजेशन। वो होगी 2 इंटू 2 इंटू 3। ये है 12 की प्राइम फैक्टराइजेशन। अब देखिए आपको ये सोचने की जरूरत नहीं है, ये बहुत ही आसानी से आप फाइंड कर सकते हैं ये प्राइम फैक्टराइजेशन। कैसे? short division method से। तो 12 को हम सबसे छोटे प्राइम नंबर से पहले डिवाइड करेंगे, वो है 2। सो 2 6 आर 12। अब 6 को हम फिर से 2 से डिवाइड कर देंगे, 2 3 आर 6। अब देखिए ये आ गए हैं, ये आ गए हमारे prime factors 2 into 2 into 3। तो यही है 12 की प्राइम फैक्टराइजेशन। तो फ्रेंड्स अब हमें प्राइम फैक्टराइजेशन समझ आ गया है, तो अब ये देखते हैं कि कैसे हम इसकी मदद से HCF फाइंड करते हैं।
Question is find HCF of 15 and 45 by prime factorization method. तो अब हमें 15 और 45 का HCF फाइंड करना है with the help of prime factorization method. तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, हम 15 और 45 के प्राइम फैक्टर्स फाइंड करेंगे। कैसे करेंगे वो हम, पहले हम 15 को ऐसे लिख लेंगे और फिर अब फ्रेंड्स हम सोचेंगे कि कौन सा ऐसा प्राइम नंबर है जो 15 को डिवाइड करता है। वो है 3, 3 फाइव ज़ा 15। तो यहाँ पर हमें मिल गया है 5, जो, जो 5 भी एक प्राइम नंबर है तो हम यहाँ रुक जाएंगे। तो इसका मतलब 15 के प्राइम फैक्टर्स हमने फाइंड कर लिए हैं, वो है 3 और 5। तो हमने ऐसे लिख लिया इधर प्राइम फैक्टर्स ऑफ 15, 3 इंटू 5। अब इसी तरह से हम 45 के प्राइम फैक्टर्स फाइंड करेंगे। अब देखिए 45 कौन से प्राइम नंबर से डिवाइड होता है, ये भी होता है डिवाइड 3 से। 3 15 ज़ा 45 और 15 का अभी हमने प्राइम फैक्टर्स निकाले ही हैं 3 और 5, तो ऐसे हम आगे इसको डिवाइड कर देंगे। So now we have got prime factors of 45 as well, 3 into 3 into 5। बस अब हमें क्या करना है, इन दोनों के जो प्राइम फैक्टर्स आए हैं उसमें से हमें कॉमन प्राइम फैक्टर्स देखने हैं। वो कौन से हैं, देखिए एक तो 3 दोनों में कॉमन है और 5 दोनों में कॉमन है, तो वो प्राइम फैक्टर्स हमें आइडेंटिफाई करने हैं जो दोनों में हो, उसको कहेंगे हम कॉमन प्राइम फैक्टर्स। तो कौन से हैं 15 और 45 के कॉमन प्राइम फैक्टर्स, 3 एंड 5। अब फ्रेंड्स HCF फाइंड करने के लिए हम इन कॉमन प्राइम फैक्टर्स को मल्टीप्लाई कर देंगे। So we will do 3 into 5 which is equals to 15। तो 15 और 45 का HCF है 15। फ्रेंड्स यहाँ पर मैं एक बात आपको समझाना चाहूंगी कि जैसे ऊपर मैंने आपको बताया था कि देखिए जब 3 इंटू 5 हमने करा तो यहाँ पर जो सेकंड स्टेप था तो यहाँ पर मेरे को प्राइम नंबर मिल गया था, तो मैं इसलिए यहाँ पर मैंने अपनी डिवीजन स्टॉप कर दी। पर कई स्कूल्स में यहाँ पर भी वो 5 को डिवाइड करेंगे, फर्दर डिवाइड करेंगे, जैसे कि इधर ये करेंगे ऐसे और इधर 5 लिख देंगे और फिर उनका नीचे इधर 1 आ जाएगा क्योंकि 5 इंटू 1 इक्वल्स टू 5, और फिर वो कहेंगे कि अपनी डिवीजन यहाँ पे स्टॉप करो कि भाई जब तक 1 ना पहुंच जाए। वो मेथड भी बिल्कुल सही है, दोनों ही तरीकों से आंसर सेम ही आना है, क्योंकि देखिए हमने क्या करा था ऊपर, हमने 3 इंटू 5 ऐसे लिख दिया था। अब आपको जब आप 5 से फर्दर डिवाइड करेंगे जब भी आपको 3 इंटू 5 ही लिखना है, तो दोनों वे से आंसर सेम ही आएगा। Let's do one more question. Find HCF of 8, 12 and 24 by prime factorization method. तो यहाँ पे अब हमें तीन नंबर्स का HCF फाइंड करना है। तो स्टेप्स जो हैं वो सेम ही रहेंगे। सबसे पहले हम इन तीनों के प्राइम फैक्टर्स फाइंड करेंगे। वो कैसे करेंगे? ऐसे हम 8 को ऐसे लिख लेंगे, then we will think about a prime number which will divide 8। तो वो प्राइम नंबर है 2, 2 4 ज़ा 8।
यहाँ पे हमें 4 मिल गया है, फिर से हम इसको डिवाइड करेंगे एक प्राइम नंबर से, वो है 2, 2 टू ज़ा 4। अब देखिए इधर मेरे पास 2 आ गया है लास्ट में, तो जो एक प्राइम नंबर है इसलिए मैं यहाँ पर अपनी डिवीजन स्टॉप कर। तो प्राइम फैक्टर्स 8 के क्या हैं? 2 into 2 into 2। Now let's find prime factors of 12। 12 भी 2 से डिवाइड होता है तो हम करेंगे 2 into 6 equals to 12। अब 6 आ गया है, 6 भी 2 से डिवाइड होता है, so we will do 2 into 3 equals to 6। अब यहाँ पर मेरे पास देखिए नीचे 3 आ गया है जो कि एक प्राइम नंबर है, तो I will stop my division here. So I have got prime factors of 12 which are 2 into 2 into 3. Next we are going to find prime factors of 24. अब 24 जो डिवाइड होता है वो भी प्राइम नंबर 2 से डिवाइड होता है। सो 2 into 12 equals to 24. अब 12 मिल गया है। अब 12 की तो देखिए यहाँ पर हमने अभी प्राइम फैक्टराइजेशन करी है, सेम ही होएगी, तो वही हम इधर करके दिखा देंगे। तो prime factors of 24 are 2 into 2 into 2 into 3। तो अब हमने इन तीनों नंबर्स के प्राइम फैक्टर्स फाइंड कर दिए हैं। अब नेक्स्ट स्टेप क्या होगा, अब हम देखेंगे कि इन तीनों में कौन से कॉमन प्राइम फैक्टर्स हैं। अब फ्रेंड्स इधर एक बात ध्यान रखिए कि आपको वही कॉमन प्राइम फैक्टर्स देखने हैं जो तीनों में कॉमन होंगे। देखिए जो पहला ये 2 है, फिर एक और 2 है, तो हम उसे भी दोबारा लिखेंगे। और अब देखिए अब 2 सिर्फ 2 में है, 8 में और 24 में कॉमन है, 12 में कॉमन नहीं है, तो इस 2 को हम नहीं लेंगे। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि कॉमन वही होगा जो तीनों में होगा, सिर्फ 2 में जो कॉमन होगा वो कॉमन नहीं कहलाता। इसी तरह से जो 3 आपको दिख रहा है वो भी सिर्फ 2 नंबर्स में कॉमन है, तो हम उसको भी कंसीडर नहीं करेंगे। तो यहाँ पे हमें कॉमन प्राइम फैक्टर्स मिले हैं ये 2 एंड अगेन 2। तो अब HCF फाइंड करने के लिए हम इन दोनों को मल्टीप्लाई कर देंगे। So 2 into 2 equals to 4. So 4 is the HCF of 8, 12 and 24. Let's do next question. Find HCF of 32, 80 and 96 by prime factorization method. अब हम तीनों नंबर्स के सबसे पहले प्राइम फैक्टर्स फाइंड कर लेते हैं। तो 32 है, देखिए हमें पता है कि ये 2 से जो प्राइम नंबर 2 है उससे डिवाइड होता चला जाएगा, तो इसको डिवाइड कर लेते हैं। 2 into sixteen equals to 32, then 2 into 8 equals to 16, then 2 into 4 equals to 8 and 2 into 2 equals to 4। अब यहाँ पर सबसे नीचे मेरे पास 2 आ गया है जो कि एक प्राइम नंबर है, तो मैं यहाँ पर अपनी डिवीजन स्टॉप कर दूंगी। तो 32 के प्राइम फैक्टर्स क्या हैं? 2 into 2 into 2 into 2 into 2, यानी 5 टाइम्स 2।
Now let's find prime factors of 80। ये भी हमें पता है 80 कि ये भी 2 से, प्राइम नंबर 2 से डिवाइड होता चला जाएगा, तो ऐसे ही हम इसके भी प्राइम फैक्टर्स फाइंड कर लेते हैं। ऐसे आपको भी शो करना है। और एंड में जब मेरे पास एक प्राइम नंबर आ गया, जैसे कि यहाँ पे 5 आ गया है, तो मैं रुक जाऊंगी। तो अब मेरे को 80 के प्राइम फैक्टर्स मिल गए हैं जो कि ये हैं 4 times 2 multiplied by 5। Then 96 के भी हम फाइंड कर लेते हैं इसी तरह से। सबसे पहले ये 2 से ही डिवाइड होगा, 2 into 48 equals to 96, then again by 2, 2 into 24 equals to 48, then 2 into 12 equals to 24, again 2 into 6 equals to 12, then 2 into 3 equals to 6. अब देखिए हमारे पास 3 आ गया है जो कि एक प्राइम नंबर है, तो हम यहाँ पर अपनी डिवीजन स्टॉप कर देंगे। तो ये 96 के प्राइम फैक्टर्स बन गए हैं, 5 टाइम्स 2 मल्टीप्लाइड बाय 3। तो ये सारे प्राइम फैक्टर्स हम यहाँ लिख लेंगे। ये 32 के हैं, फिर 80 के, and then these are prime factors of 96। अब इन तीनों के प्राइम फैक्टर्स में से हमें कॉमन प्राइम फैक्टर्स देखने हैं। लेट्स सी, एक ये 2, देन ये भी, फिर ये भी और ये भी। अब बाकी जो नेक्स्ट, अब देखिए इधर 2 टाइम्स, अ, ये दो बारी 2 आ रहा है, 32 में और 96 में ही आ रहा है, वो 80 का प्राइम फैक्टर नहीं है तो हम उसको कंसीडर नहीं करेंगे। और बाकी 5 और 3 तो एक एक बारी आ रहे हैं। तो अब ये है कॉमन प्राइम फैक्टर्स, तो हम इनको मल्टीप्लाई कर देंगे। So we will do 2 into 2 into 2 into 2 which is equals to 16। तो ये है हमारा HCF 16।
फ्रेंड्स, अब हमने प्राइम फैक्टराइजेशन से HCF फाइंड करना तो सीख लिया है। अब हम सीखेंगे how to find HCF by short division method.
Now we have to find HCF of 12 and 8. तो अब क्या करेंगे हम, हम इन दोनों नंबर्स को 12 और 8 को एक साथ डिवाइड करेंगे। हम पहले इनको ऐसे लिख लेंगे, देखिए जैसे मैंने यहाँ लिखा है, और अब देखेंगे कि इन दोनों नंबर्स का कॉमन फैक्टर कौन सा है, कौन से कॉमन फैक्टर से ये दोनों नंबर्स डिवाइड होते हैं। तो जैसे हमें पता है कि 12 और 8 का कॉमन फैक्टर है 2, तो हम 2 से इनको डिवाइड करेंगे। 2 6 आर 12 एंड 2 4 आर 8, ठीक है। अब हमारे पास आया 6 और 4। अब हम 6 और 4 को डिवाइड करेंगे उनके कॉमन फैक्टर से, जो कि दोबारा से 2 ही है। 2 3 आर 6, 2 2 आर 4। अब मेरे को मिल गया है 3 और 2। देखिए इन दोनों नंबर्स में कुछ भी कॉमन फैक्टर नहीं है, ठीक है, और ये प्राइम नंबर्स हैं, दिख ही रहा है, तो इनमें कोई कॉमन फैक्टर तो है ही नहीं, तो हम यहाँ पर रुक जाएंगे। अब HCF क्या होगा हमारा, यहाँ पर ये जो लेफ्ट हैंड साइड में ये जो आए हैं इधर नंबर्स, इनका जो प्रोडक्ट होगा वो हमारा HCF होगा। तो यहाँ पे हम करेंगे two into two which is equals to four. तो 12 और 8 का HCF यानी हाईएस्ट कॉमन फैक्टर है 4। Next question, we have to find HCF of 48 and 54। अब 48 और 54 का HCF फाइंड करने के लिए हम इनको पहले ऐसे लिख लेंगे। अब हम देखेंगे कि इन दोनों का कॉमन फैक्टर कौन सा है, कौन से कॉमन नंबर से ये लोग दोनों डिवाइड होंगे। तो देखिए इन दोनों का जो लास्ट डिजिट है वो इवन नंबर है, 48 में 8 और 54 में 4, तो इसका मतलब ये दोनों ही नंबर्स डिवाइड होंगे 2 से। ठीक है, कॉमन फैक्टर 2 है, 2 into twenty four equals to forty eight, 2 into twenty seven equals to fifty four। तो अब मेरे को मिल गया है 24 और 27। अब मेरे को देखना है कि इन दोनों में कॉमन फैक्टर कौन सा है, तो कौन सा होगा। देखिए फ्रेंड्स, ऐसे क्वेश्चंस को सॉल्व करने के लिए जो HCF वाले क्वेश्चंस होते हैं आपको डिविजिबिलिटी रूल्स पता होने चाहिए, क्योंकि जैसे जैसे आगे आगे नंबर्स बड़े होते चले जाएंगे आपको डिविजिबिलिटी रूल्स की जरूरत पड़ेगी। तो यहां पर 24 और 27 में कॉमन फैक्टर है 3, 3 eight are 24 and 3 nine are 27। तो फ्रेंड्स मेरे को कैसे पता चला कि 3 कॉमन फैक्टर है 24 और 27 का? क्योंकि मैंने डिविजिबिलिटी रूल ऑफ 3 यूज करा है, जो कहता है कि ये 2 प्लस 4 यानी दोनों का जो सम होगा वो डिविजिबल होना चाहिए 3 से। तो यहाँ पे देखिए 2 प्लस 4 इक्वल्स टू 6 जो 3 से डिवाइड होता है। इसी तरह से 2 plus 7 which is equals to 9 वो भी 3 से डिविजिबल है, डिवाइड होता है, इसलिए 24 और 27 भी डिवाइड होंगे 3 से। अब हमें मिला है 8 और 9। अब देखिए 8 और 9 में तो कुछ कॉमन है ही नहीं, है ना, तो हम यहां पर रुक जाएंगे। अब हमें HCF फाइंड करने के लिए क्या करना है, we will multiply 2 and 3, so 2 into 3 equals to 6। तो HCF 48 और 54 का है 6। ठीक है, question is find HCF of 27, 81 and 18। तो अब हमें इन तीन नंबर्स का HCF फाइंड करना है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे फ्रेंड्स, इन तीन नंबर्स को ऐसे लिख लेंगे। अब हम अब हम सोचेंगे एक ऐसा कॉमन फैक्टर जो तीनों नंबर्स का हो, जो तीनों नंबर्स को डिवाइड करे। ठीक है, तो देखिए नंबर्स हैं 27, 81 और 18।
तो देखिए यहाँ पर कॉमन फैक्टर को आइडेंटिफाई करने के लिए आपको डिविजिबिलिटी रूल्स पता होने चाहिए, क्योंकि जैसे कि हम देख सकते हैं कि जो पहले दो नंबर्स हैं उनका जो लास्ट डिजिट है वो इवन नहीं है, तो यानी कि ये जो दो नंबर्स हैं ये तो 2 से डिवाइड हो ही नहीं सकते। 18 जरूर डिवाइड हो रहा है क्योंकि उसका लास्ट डिजिट इवन है, पर हमें ऐसा फैक्टर देखना है जो तीनों को डिवाइड करे, ठीक है। तो 2 तो रूल आउट हो गया। अब 3 की डिविजिबिलिटी क्या होती है कि हम चेक करते हैं जो सम ऑफ डिजिट्स है वो 3 से डिवाइड होता है या नहीं, तो वो चेक कर लेते हैं। 2 प्लस 7 9, 9 3 से डिवाइड होता है, 8 प्लस 1 9 वो भी डिवाइड होता है 3 से, एंड 1 प्लस 8 इक्वल्स टू 9 वो भी 3 से डिवाइड होता है। तो यानी ये तीनों नंबर्स 3 से डिवाइड होंगे, 3 कॉमन फैक्टर है इनका। तो हम कर लेते हैं इनको divide, 3 into 9 equals to 27, 3 into 27 equals to 81 and 3 into 6 equals to 18। तो ऐसे लिखना है आप, आपको जब डिवाइड कर लिया तो ऐसे लिखना है। अब नंबर्स क्या हमें मिल गए, 9, 27 और 6। तो फिर से अब हमें इन तीनों का कॉमन फैक्टर देखना है जो तीनों को डिवाइड करे। देखिए इनको देखते ही हमें पता चल रहा है कि ये तीनों 3 की टेबल में आते हैं। So let's divide them by 3। 3 three ज़ा 9, 3 नाइन ज़ा 27 एंड 3 टू ज़ा 6, ठीक है। अब हमें नंबर्स मिल गए हैं 3, 9 और 2। अब फ्रेंड्स इन तीनों नंबर्स को ध्यान से देखिए, इनमें कोई भी कॉमन फैक्टर नहीं है। तो जब ऐसी सिचुएशन आ जाती है, जब हम ऐसी जगह पहुंच गए हैं जहां पे तीनों नंबर्स में कुछ भी कॉमन नहीं है, तो हम अपनी डिवीजन वहीं स्टॉप कर देंगे, ठीक है। और हम HCF फाइंड करेंगे by multiplying these common factors. जो ये लेफ्ट हैंड साइड पर हमारे कॉमन फैक्टर्स हमने लिखे हैं उनको मल्टीप्लाई करके हम अपना HCF फाइंड कर लेंगे। तो यहां पर HCF है 3 into 3 which is equals to 9. So HCF of 27, 81 and 18 is 9. Now let's find HCF of 96, 108 and 180. तो इनको पहले हम लिख लेते हैं ऐसे। अब हम देखते हैं कि इनका कॉमन फैक्टर कौन सा है। देखिए ये तीनों ही इवन नंबर्स हैं, यानी ये 2 से डिवाइड होंगे। So let's divide them. 2 into 48 equals to 96, 2 into 54 equals to 108, 2 into 90 equals to 180. अब हमें ये नीचे ये तीन नंबर्स मिल गए हैं। अब इनमें देखते हैं कॉमन फैक्टर। फिर से ये तीनों नंबर्स क्या है, ये इवन है, तो यानी ये फिर से 2 से डिवाइड होंगे। 2 into 24 equals to 48, 2 into 27 equals to 54, 2 into 45 equals to 90.
अब मेरे को जो नंबर्स मिले हैं 24, 27 और 45। अब यहाँ देखिए 27 और 45 जो हैं वो ऑड नंबर्स हैं, यानी ये 2 से डिवाइड नहीं होंगे, ठीक है, तो 2 तो अब हम ले ही नहीं सकते। लेट्स मूव टू 3, 3 से देखते हैं। हमें पता है कि 24 और 27 तो 3 से डिवाइड होते हैं। नाउ व्हाट अबाउट 45? क्या 45 भी 3 से डिवाइड होता है? चेक कर लेते हैं। 4 प्लस 5 इक्वल्स टू 9, सो 9 डिवाइड होता है 3 से, यानी 45 भी डिवाइड होगा। तो आइए तीनों नंबर्स को 3 से डिवाइड कर लेते हैं। 3 into 8 equals to 24, 3 into 9 equals to 27 and 3 into 15 equals to 45. अब हमें नंबर्स मिले हैं 8, 9 और 15। अब इन तीनों नंबर्स में कोई भी कॉमन फैक्टर नहीं है, तो हम अपनी डिवीजन यहीं स्टॉप कर लेंगे और हमारा HCF क्या होगा? ये तीनों नंबर्स का product. So let's multiply them. 2 into 2 into 3, 2 twos are 4 and 4 threes are 12. तो HCF है 12। तो फ्रेंड्स, अब हमने HCF निकालना सीख लिया है prime factorization से भी और short division method से भी। अब आइए हम सीखेंगे लीस्ट कॉमन मल्टीपल यानी LCM। तो सबसे पहले हम LCM का मतलब समझेंगे। LCM of two or more numbers is the smallest common multiple of each of the given numbers. देखिए फ्रेंड्स, ये एक डेफिनेशन है, इसको हम एक, एक एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं। फॉर एग्जाम्पल LCM of 2 and 3। तो यहाँ हमने LCM यानी लीस्ट कॉमन मल्टीपल बताना है 2 और 3 का। अब देखिए लीस्ट कॉमन मल्टीपल, तो मल्टीपल क्या है? मल्टीपल का मतलब है 2 के मल्टीपल्स, जैसे कि 2, 4, 6, 8 एंड सो ऑन, और 3 के मल्टीपल्स 3, 6, 9, 12, 15। तो यानी हमने मल्टीपल्स यानी दोनों की टेबल्स लिख ली है इधर, ठीक है। अब नेक्स्ट वर्ड है कॉमन। अब इन दोनों के मल्टीपल्स में कोई कॉमन मल्टीपल्स भी है? देखिए है क्या, कौन कौन से हैं? 6 कॉमन मल्टीपल है, दोनों की टेबल में आ रहा है, 12 भी कॉमन मल्टीपल है और इसी तरह 18 भी कॉमन मल्टीपल है। और अगर आप और आगे टेबल लिखते जाएंगे तो आपको और भी कॉमन मल्टीपल्स मिलेंगे। तो यही मैंने यहाँ लिख दिया है, common multiples of 2 and 3 are 6, 12, 18 and so on. अब देखिए नेक्स्ट वर्ड है लीस्ट। लीस्ट मतलब सबसे छोटा, तो हमें सबसे छोटा कॉमन मल्टीपल बताना है। तो इन कॉमन मल्टीपल्स में से सबसे छोटा मल्टीपल कौन सा है? 6। तो इसका मतलब 2 और 3 का LCM है 6। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये मतलब होता है LCM का। Now let's understand how to find LCM by prime factorization.
तो LCM की फुल फॉर्म होती है लीस्ट कॉमन मल्टीपल या लोएस्ट कॉमन मल्टीपल। अब फ्रेंड्स, हमने प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड सीख लिया है, हमने ये भी सीख लिया है कि प्राइम फैक्टर्स कैसे फाइंड करने हैं, तो LCM भी अब हम बहुत जल्दी आसानी से सीख लेंगे। देखिए LCM फाइंड करना है इधर 12 और 15 का बाय प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड। तो पहला स्टेप अपना वही होगा कि हम 12 और 15 के प्राइम फैक्टर्स फाइंड करेंगे। जैसे मैंने आपको अभी सिखाया था वैसे ही फाइंड करके आपको ऐसे लिखना है। Prime factors of 12, 2 into 2 into 3 and then prime factors of 15, 3 into 5। अब अपना नेक्स्ट स्टेप क्या होगा, वही कि इन दोनों के प्राइम फैक्टर्स में से हमें कॉमन प्राइम फैक्टर को आइडेंटिफाई करना है। तो कॉमन प्राइम फैक्टर कौन सा है इधर, 3। अब चेंज आएगा फ्रेंड्स, अब ध्यान से सुनिए। देखिए LCM फाइंड करने के लिए अब हम क्या करेंगे कि ये जो कॉमन प्राइम फैक्टर हमने आइडेंटिफाई करा है इसे एक ही बारी लिखेंगे और बाकी के जो प्राइम फैक्टर्स हैं उन्हें एज इट इज हम मल्टीप्लाई कर। देखिए इधर क्या करा है मैंने, 3 जो कॉमन प्राइम फैक्टर है उसे एक बारी लिखा है और बाकी के जो फैक्टर्स थे 12 क्या था 2 इंटू टू, वो एज इट इज नीचे मैं मल्टीप्लाई करूंगी और 15 का प्राइम फैक्टर जो 5 बचा था उसे भी नीचे मैं मल्टीप्लाई करूंगी। तो एक यही चेंज आता है LCM और HCF में। HCF में हमने सिर्फ कॉमन प्राइम फैक्टर्स को मल्टीप्लाई करा था, यहाँ पे वो चेंज है, यहाँ पे ऐसा नहीं करना है। LCM फाइंड करते हुए हम ऐसे करेंगे, ठीक है। Now let's multiply them. 3 into 2 equals to 6, 6 into 12, 6 into 2 is 12 and 12 into 5 is 60. So 60 is the LCM of 12 and 15. आइए कुछ और एग्जाम्पल्स के साथ हम इसे और अच्छे से समझते हैं। फ्रेंड्स, अब की बार हम तीन नंबर्स का LCM निकालेंगे। इससे आपको ये प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड बिल्कुल क्लियर हो जाएगा कि कैसे इसे हम LCM फाइंड करते हैं। So let's see the question. Find LCM of 10, 15 and 18 by prime factorization method. तो सबसे पहले हम इन तीनों के प्राइम फैक्टर्स फाइंड कर लेंगे। जैसे मैंने आपको सिखाया था वैसे ही फाइंड करके यहाँ पर हम लिख देंगे prime factors of 10, prime factors of 15 and prime factors of 18। अब हम देखेंगे कि इनमें कॉमन प्राइम फैक्टर्स कौन से हैं। अब फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए, अब इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये कि अब हम कॉमन प्राइम फैक्टर्स वो कंसीडर करेंगे, वो चाहे वो दो में क्यों ना कॉमन हो। अब जरूरी नहीं है कि वो तीनों में ही कॉमन होगा जब भी हम लेंगे। HCF में जब तीनों में कॉमन होता है जब हम उसको कॉमन प्राइम फैक्टर मानते हैं, बट LCM में अगर, अ, जो प्राइम फैक्टर है वो दो में भी कॉमन है जब भी हम उसको कॉमन प्राइम फैक्टर मानेंगे। तो यहाँ पर देखिए जो 2 है वो 10 और 18 में आ रहा है, वो कॉमन है हमारे लिए, उसको हम एक बारी मल्टीप्लाई करेंगे। इसी तरह से 3 जो 2 में आ रहा है वो भी कॉमन है हमारे लिए, उसको हम एक बारी मल्टीप्लाई करेंगे और फिर 5 को भी एक बारी मल्टीप्लाई करेंगे। और अब क्या बच गया, प्राइम फैक्टर ऑफ 18 एक बच गया है 3, उसको हम एज इट इज नीचे मल्टीप्लाई कर देंगे।
देखिए यहाँ LCM फाइंड करने के लिए मैंने टू को एक बारी लिखा है, फिर थ्री को एक बारी लिखा है, फिर फाइव को एक बारी लिखा है और फिर जो रेस्ट ऑफ द फैक्टर्स हैं उनको एज इट इज लिख देंगे। अब जब हम इन चारों को मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें आंसर मिलेगा 90। So 90 is the LCM of 10, 15 and 18. ठीक है friends, let's see the next question. Find LCM of 21, 54 and 63 by prime factorization method. तो आइए सबसे पहले हम जल्दी से इन तीनों नंबर्स के प्राइम फैक्टर्स लिख लेते हैं। Prime factors of 21, 3 into 7, prime factors of 54, 3 into 2 into 3 into 3 and prime factors of 63, 3 into 3 into 7. अब जब हमने इन तीनों के प्राइम फैक्टर्स लिख लिए हैं, अब हम देखेंगे कॉमन फैक्टर्स। इनमें से कॉमन प्राइम फैक्टर्स कौन से हैं। सबसे पहले देखिए 3 है कॉमन प्राइम फैक्टर, ये तीनों में आ रहा है तो इसे हम एक बारी लिख लेंगे। फिर है एक और, एक बारी और 3 आ रहा है, वो दोनों में कॉमन है तो हम इस 3 को भी एक बारी लिख लेंगे। फिर है 7, 7 भी दो में आ रहा है कॉमन, तो हम इस 7 को भी एक बारी लिख लेंगे। तो पहले ये जो तीनों कॉमन प्राइम फैक्टर हैं इनको एक एक बारी नीचे लिख लेते हैं। देखिए 3 को हमने लिख लिया, फिर दूसरे वाले 3 को भी लिख लिया एक बारी, और फिर 7 को भी एक बारी लिख लिया। अब जो rest of the prime factors हैं उनको हम एज इट इज नीचे लिख देंगे। तो जैसे मैंने लिख दिया है 2 इंटू थ्री। अब हम इन पांचों नंबर्स को मल्टीप्लाई करेंगे, हमें मिलेगा 63 into six which is equals to 378। तो फ्रेंड्स ये है हमारा LCM इन तीनों नंबर्स का, 21, 54 और 63 का। और एक बात ध्यान रखिएगा कि जब आप LCM फाइंड कर रहे हैं और उसके लिए आप मल्टीप्लाई कर रहे हैं ना नंबर्स को, बड़े ध्यान से मल्टीप्लाई करिएगा। बहुत से स्टूडेंट्स मल्टीप्लाई करने में ही गलत कर देते हैं, इसलिए उनका LCM गलत आता है। ऊपर से सब कुछ सही करते हुए आएंगे बट नीचे आके कैलकुलेशन मिस्टेक की वजह से उनका LCM रॉन्ग हो जाता है। तो फ्रेंड्स अब हमने सीख लिया है कि कैसे हम प्राइम फैक्टराइजेशन से LCM फाइंड कर सकते हैं। Now we are going to learn how to find LCM by short division method. अब देखिए फ्रेंड्स, आपको LCM का मतलब समझ में आ गया है। अब LCM को फाइंड करने का एक मेथड होता है, मैं आपको वो मेथड समझाती हूँ। सपोज करिए हमें फाइंड करना है LCM 12 और 8 का। तो सबसे पहले तो हमें एक ऐसा छोटा नंबर सोचना होता है जो इन दोनों नंबर्स को डिवाइड करे।
अगर कोई एक ऐसा छोटा नंबर नहीं है जो दोनों को एक साथ डिवाइड करे, तो ऐसा नंबर सोचिए जो कम से कम एक को तो डिवाइड करे। अब यहाँ पे 12 और 8 मेरे को पता है कि ये 2 से डिवाइड होते हैं। सबसे छोटा नंबर है 2 और दोनों ही नंबर्स 2 से डिवाइड होते हैं। तो हम यहाँ लिखेंगे 2 एंड we know 2 6 are 12, तो 6 इधर लिख लिया हमने नीचे, एंड 2 4 आर 8, तो 4 इधर लिख लिया। तो यानी ये बनता है 2 into six equals to twelve and 2 into four equals to eight. अब हमारे पास आ गया है 6 और 4, और ये दोनों ही नंबर्स फिर से हमें पता है 2 की टेबल में आते हैं। तो हम क्या करेंगे, 2 into three equals to six, two into two equals to four. तो हमने इन दोनों नंबर्स को दोबारा से 2 से डिवाइड कर दिया। अब हमें मिले 3 और 2। अब देखिए ये 3 और 2 जो हैं ये दोनों ही प्राइम नंबर्स हैं, ठीक है, और कोई ऐसा, अ, नंबर नहीं है जो दोनों को डिवाइड करे। तो यानी अभी मैंने आपको पहले बताया था कि अगर कोई ऐसा कॉमन नंबर नहीं होता जो दोनों नंबर्स को डिवाइड करे, तो हम एक वो नंबर लेंगे जो कम से कम एक को तो डिवाइड करे। तो हम 2 को लेंगे क्योंकि हमें पता है 2 2 से डिवाइड होगा। तो हम लिखेंगे 2 into one equals to two, और जो 3 है वो 2 से डिवाइड नहीं होता तो 3 को हम एज इट इज लिख लेंगे। तो हमें मिला 3 1। अब सिर्फ 3 बच गया है तो हम इसको 3 से डिवाइड कर देंगे। So we will write 3 into one equals to three और 1 को हम एज इट इज लिख लेंगे। तो अब देखिए एंड में हमारे पास क्या बचा है, 1 और 1। तो यहाँ पे हम स्टॉप हो जाएंगे, रुक जाएंगे, ये हमारा लास्ट स्टेप। अब LCM निकालने के लिए ये जो नंबर्स हैं इधर, ये देखिए ये जो चारों नंबर्स हैं हम इनको मल्टीप्लाई कर देंगे और जो इनका प्रोडक्ट होगा वो होगा हमारा LCM। तो हम क्या करेंगे, 2 into two which is equals to four, four into two equals to eight, eight into three equals to twenty four. तो ये है हमारा LCM। तो LCM of 12 and 8 is 24। तो ये मेथड है LCM फाइंड करने का किन्हीं भी दो नंबर्स का। आइए एक और क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। यहाँ पे हमें LCM निकालना है 26 और 91 का। देखिए ये दोनों नंबर्स देखकर हमें एकदम से समझ नहीं आ रहा कि ऐसा कौन सा कॉमन नंबर है जो दोनों को डिवाइड करेगा। ऐसा question exam point of view से बहुत इंपॉर्टेंट है। फ्रेंड्स, अगर ऐसे कोई नंबर्स आपको दिखते हैं जहां पे आपको पता ही नहीं कि शुरुआत कहां से करें, तो सबसे पहले आप ऐसे नंबर से शुरुआत करिए जो कम से कम एक को तो डिवाइड करता हो।
यहाँ पे हमारे पास नंबर है पहला 26, जो हमें पता है कि 2 से डिवाइड होगा, क्योंकि क्यों इसलिए यहाँ पे 6 लिखा है, ठीक है। हमें पता है कि जो इवन नंबर है ये 2 से डिवाइड होगा ही होगा, तो हम इसको शुरुआत करेंगे। तो हम लिखेंगे 2 2 into thirteen equals to twenty six और 91 को हम एज इट इज लिख देंगे। और 91 को एज इट इज इसलिए लिख देंगे क्योंकि वो एक ऑड नंबर है, वो 2 से डिवाइड नहीं हो सकता। तो यहाँ पे हमें नंबर्स मिल गए हैं 13 और 90। अब देखिए फ्रेंड्स, इधर हमें देखते ही पता है कि जो 13 है वो एक प्राइम नंबर है, तो यानी वो किसी और नंबर से डिवाइड नहीं हो सकता। तो ये जो 91 है, बहुत बड़ा चांस है कि ये जो 91 है वो भी 13 से डिवाइड होता है, ठीक है। तो जिसको 13 की टेबल आती है उसे तो देखते ही पता चल जाएगा 13 into seven equals to ninety one, और जिसको टेबल नहीं आती 13 की वो मल्टीप्लाई करके देख सकता है। तो यानी ये जो दोनों नंबर्स हैं ये 13 से डिवाइड हो रहे हैं। तो अब हम लिखेंगे 13 into one equals to thirteen and 13 into seven equals to ninety one. अब नेक्स्ट क्या करेंगे, नेक्स्ट हम 7 से डिवाइड करेंगे। 7 into one equals to seven और 1 को एज इट इज लिख लेंगे, तो हमारे पास एंड में आ गया है 1 और 1। तो हम इधर रुक जाएंगे और LCM फाइंड करने के लिए हम इन तीनों नंबर्स को मल्टीप्लाई करेंगे। 2 into thirteen equals to twenty six and twenty six equals to seven equals to one hundred eighty two. तो ये है हमारा LCM 182, 26 और 91। तो फ्रेंड्स, इस तरह से आप किन्हीं भी दो नंबर्स का LCM यानी लीस्ट कॉमन मल्टीपल बहुत आसानी से निकाल सकते हैं। ये तीन नंबर्स हैं 12, 15 और 40। इनका हमें LCM फाइंड करना है। सो लेट्स सी कैसे स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले हम कोई एक ऐसा नंबर लेंगे जो इन तीनों को डिवाइड करता हो। अगर इन तीनों को ना डिवाइड करे कोई एक नंबर, तो ऐसा नंबर लेंगे जो एटलीस्ट दो को डिवाइड करे। अगर दो को भी नहीं करता तो एटलीस्ट एक को तो डिवाइड करे, ठीक है। तो ऐसा नंबर हम सोचेंगे पहले। देखिए यहाँ पे अगर आप ध्यान देंगे तो दो इवन नंबर्स हैं, 12 और 40। तो हमें पता है कि इवन नंबर्स 2 से डिवाइड होते हैं, सो हम 2 से स्टार्ट करेंगे। हम इधर 2 लिख लेंगे and then 2 into six equals to twelve and 2 into twenty equals to forty और 15 जो कि 2 से डिवाइड नहीं होता उसे एज इट इज यहां लिख देंगे। अब देखिए हमारे पास नंबर्स क्या हैं, 6, 15, 20।
Again we have two even numbers 6 and 20, तो ये दोनों फिर से 2 से डिवाइड हो जाएंगे। So let's divide them by 2. 2 into 3 equals to 6, 2 into 10 equals to 20 और 15 को हम एज इट इज यहाँ नीचे लिख देंगे। अब देखिए अब नंबर्स क्या हैं, 3, 15 और 10। अब इधर देखिए आपको बहुत ही आसानी से दिख रहा है कि ये जो दो नंबर्स हैं 3 और 15, दोनों ही नंबर्स 3 से डिवाइड होते हैं। ठीक है, तो हम 3 से डिवाइड करेंगे इनको। 3 into 1 equals to 3, 3 into 5 equals to 15 और 10 जो कि 3 से डिवाइड नहीं होता उसको एज इट इज यहाँ लिख देंगे। अब देखिए अब नंबर्स क्या बचे, 1, 5 और 10। 5 और 10 हमें पता है कि ये दोनों 5 से डिवाइड होते हैं। So let's divide them by 5। तो 1 को हमने सबसे पहले एज इट इज यहाँ लिख दिया है, फिर हम करेंगे 5 into 1 equals to 5, 5 into 2 equals to 10। Now we are left with 1, 1 and 2। तो 2 हमें पता है 2 से डिवाइड होगा तो उसको हम 2 से डिवाइड कर देंगे। 2 into 1 equals to 2। तो यानी अब देखिए अब यहाँ पे आपके पास तीनों 1 आ गए हैं, राइट। जब ऐसा हो गया है तो हम यहाँ स्टॉप हो जाएंगे, यानी हमारा जो मेथड है वो कंप्लीट हो गया है इधर। अब हमें LCM फाइंड करना है, उसके लिए हम क्या करेंगे, ये जो इधर आपको नंबर्स दिख रहे हैं इस साइड पे, हम इन सभी नंबर्स को मल्टीप्लाई करेंगे। इनका जो प्रोडक्ट होगा वो होगा हमारा LCM। So let's multiply them. 2 into 2 equals to 4, 4 into 3 equals to 12, 12 into 5 equals to 60 and 60 into 2 equals to 120. तो ये है हमारा LCM, ये है हमारा आंसर 120। ये है LCM 12, 15 और 40 का, राइट। आइए एक और क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। Let's find LCM of 8, 18 and 24. अब इन तीनों नंबर्स का LCM फाइंड करना है, तो सबसे पहला हमारा स्टेप क्या होगा कि हम एक ऐसा नंबर लेंगे जो इन तीनों को डिवाइड करे। अगर तीनों को नहीं तो कम से कम दो को तो डिवाइड करे, अगर दो को नहीं तो कम से कम एक को तो डिवाइड करे। देखिए यहाँ पे ये जो तीनों नंबर्स हैं वो इवन हैं, यानी ये 2 से डिवाइड हो जाएंगे। So let's divide all of them by 2. 2 into 4 equals to 8, 2 into 9 equals to 18 and 2 into 12 equals to 24. तो अब हमारे नंबर्स क्या हैं, 4, 9 और 12। अब इन तीनों नंबर्स को देखिए, इनमें देखिए दो इवन नंबर्स हैं, 4 और 12, यानी ये दोनों 2 से डिवाइड होंगे, तो इनको हम 2 से डिवाइड कर देंगे। 2 into 2 equals to 4, 2 into 6 equals to 12 और जो 9 है जो 2 से डिवाइड नहीं होता है उसको एज इट इज यहाँ लिख देंगे। अब हमें मिले 2, 9 और 6।
अब देखिए फिर से हमारे पास दो इवन नंबर्स हैं, 2 और 6. So let's divide them by 2. 2 into 1 equals to 2, 2 into 3 equals to 6 और 9 को हमने एज इट इज यहाँ लिख लिया। नंबर्स हैं अब हमारे पास 1, 9 और 3। 9 और 3 दोनों ऑड नंबर्स हैं और हमें पता है दोनों ही 3 से डिवाइड होंगे, तो हम करेंगे उनको 3 से डिवाइड। 3 into 3 equals to 9, 3 into 1 equals to 3 और जो पहला ये जो 1 था उसको हमने यहाँ एज इट इज लिख लिया। अब हमारे पास क्या बचा, 1, 3 और 1। तो ये जो 3 है ये भी again will divide it by 3 itself. So 3 into 1 equals to 3 और जो बाकी के दो 1 थे वो हमने एज इट इज लिख लिए। तो अब देखिए हमारे पास 3 1 आ गए हैं ये, तो इसका मतलब है हमें यहाँ रुक जाना। अब LCM फाइंड करने के लिए ये जो इधर की साइड में ये जो पांचों नंबर्स हैं हम इनको मल्टीप्लाई कर दें और इनका जो प्रोडक्ट होगा वो होगा हमारा LCM। So let's multiply them. 2 into 2 equals to 4, 4 into 2 equals to 8, 8 into 3 equals to 24, 24 into 3 equals to 72. तो ये है हमारा आंसर 72. LCM of 8, 18 and 24 is 72.